हेलो दोस्तों आज हम बनाएंगे खीर और उसके लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले एक पतीले में एक लीटर फुल क्रीम डूद को गयास पे दिल्पूल दीमियाज पे चड़ा रखता है और आव हम इन तजार करें कि धीरे धीरे करके गाड़ा हुए फिर इस पर हम चावल डालेंगे हमारे तोध है फोड़ा फोड़ा हो चुका है अब हम इसमें चावल डालेंगे आज हैसा कि अब देख सकते कि कि मैंने या पर काफ़ी कम खुएनटी में चावल ले रखा हुआ है क्योंकि खीर में हमें कम खुएनटी में ही चावल करना चाहिए उसे के खीर हमारी काफ़ी अच्छे बनती है यहां पे मैंने तीन से चार चमच चाओ ले रखे हैं और खीर के लिए हमारे मार्केट में यहां पे जीरा राइस अबलेबल है तो मैं उसी का इसक्तमाल कर रहा हूँ क्योंकि इसमें कापके अच्छी खुसबु भी है और यह इस्पेसली के लिए आती है आप चाहे तो अपने मार्केट में जो भी राइस के लिए अबलेबल है उसका यूज कर सकते हैं तो राइस को डालने से पहले आप उसे बिल्कुल अच्छी तरह से धोले और जैसा कि मैंन हम दूद में डालेंगे दूद में डालने के बाद इसे हम थोड़ा चला देंगे तागी अच्छे से डिस्ट्रिब्यूट हो जाए और फिर इसे हम बीच बीच में चलाते हूंगे गिल्कुल दीमी आज पर पकाएंगे तो चलिए आजे देखते हैं जब यह थोड़ा घाड़ा हो जाएगा तो फिर हम इसे इसकी चलानी की फ्रिक्वेंसी बढ़ानी पड़ेगी तो अभी तो फिलाल हम इसे फोड़े के लिए इसे तरह चोड़ते हैं बाद में फिर वापास ने करके लिखते हैं आस हो रहा है जब फिर थोड़ा घाड़ा हो जाए तो आप इसे कंटिनूसली चलाते रहें और इसे विल्कुल भी नीचे सटने ना दे हमारत के कापीहत गणा हो चुका है आप देख सकते हैं कि कापीहत बख चुका अब हम इसमें चीनी डालेंगे वना चीनी चीनी चावल के क्वाटिटी में डालना है तो जबसे में ने आय Jonah कि हमने 37 चार चमच चा वल तो अब हम इसमें 3-4 चार चमच चीनी पे डालेंगे तो नहीं पर 4 चमच चीनी डाल रहा हूं तो 4 चमच चीनी कील के अंदर गई अब हम इसे अच्छ तरशा से मिलाएंगे और जैसा कि मैंने खाता कि इसे और मैं चलाते रहना होगा तो आप इसे चलाते रहेंगे तक कि बिल्कुल भी स्टेंडा है हमारा खेर अल्मोस्ट स्ट रेडी है अब हम इसमे फाइनली डायफूट्स डालेंगे तो यहाँ पर मैंने अपने पसंद के डायफूट्स ले रखें और गैस को बंद कर देंगे और जैसा कि हम जानते हैं कि खीर लोगों को ठंडी पसंद आती है तो आप इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दे फाइनली हमारा खीर हो गया है रेडी और आप देख सकते हैं कि यह काफी टेस्टे दिख रहा है और काफी गाड़ा भी है आप भी इस रेसिपी को ट्राइ करें और खीर को बना है आज के लिए बस इतना ही हम फिर मिलते हैं थैंक यू बाबाई सी यू सूर